नमस्कार, आप मेरे साथ देख रहे हैं National Khabar, मैं हूं श्वेता रंजन। बिहार की राजनीति की बात मैं आपसे आज करना चाहूंगी। अक्सर इस मुद्दे पर मैं आपसे जुड़ती हूं, रूबरू होती हूं और हम आपको बताते हैं कि किस तरह पार्टियां जो हैं अपने दाव चल रही हैं। लेकिन कल बिहार के चुनाव के प्रचार प्रसार के अंतिम चरण के पहले जो आखिरी सभा में नीतीश कुमार ने कहा, उसको लेकर जो है एक कह लीजिए कि तरह तरह की बातें सामने आ गई और अलग अलग कयास लगाए जाने लगे, इसके अलग अलग मायने निकाले जाने लगे। तो नीतीश कुमार ने, आइए आपको बताते हैं कि कल क्या कहा जनसभा में। उन्होंने कहा, जनता से वोट मांगते हुए उन्होंने कहा कि आज चुनाव का आखिरी दिन है और परसों चुनाव है और मेरा भी अंतिम चुनाव है, अंत भला तो सब भला, बताइए वोट दीजिएगा कि नहीं। अब इस तरह की बातें जब नीतीश कुमार करते हैं तो इसके क्या मायने निकाले जाए। हालांकि इसके बाद पार्टी के सदस्यों की तरफ से कई बयान आए और उन्होंने कहा कि इसके अलग मायने निकाले जा रहे हैं, नीतीश कुमार ने राजनीति से संन्यास लेने की बात नहीं कही है, यानी कि वो राजनीति से पीछे नहीं हटेंगे, राजनीति में बने रहेंगे। तो जनता जो इस कार्यक्रम को देख रही है उसको मैं ये कहना चाहूंगी, बताना चाहूंगी कि नीतीश कुमार ने कल कहा ये मेरा आखिरी विधानसभा चुनाव है। तो आपको बता दें कि नीतीश कुमार जो है ये विधानसभा चुनाव तो लड़ ही नहीं रहे, वो पार्टी का चेहरा है, उनके नेतृत्व में उनकी पार्टी अलग अलग उम्मीदवार इस चुनाव में शामिल हैं एक गठबंधन के तौर पर। अब जब नीतीश कुमार ये बात कहते हैं तो मेरी समझ में जो बात आ रही है वो ये कि इसके मायने तो यही निकलते हैं कि नीतीश कुमार ने एक इमोशनल कार्ड चला है, एक ऐसा दाव चला है, आखिरी दाव, चुनाव प्रचार के आखिरी दिन, आखिरी दाव, आखिरी सभा में, ताकि जनता का वोट, जनता की सहानुभूति वो बटोर सके। तो क्या जनता भावुक होकर नीतीश कुमार के शब्द के जो पाश है उसमें फंस पाएगी? नीतीश कुमार का ये जो बयान है वो तरकश का आखिरी तीर था। दरअसल वो जानते हैं और वो घबराए हुए हैं तेजस्वी यादव से मिल रही चुनौती को लेकर। मैं ये नहीं कहूंगी कि तेजस्वी यादव की ही सरकार बिहार में आनी चाहिए या किसकी सरकार, जनता के हाथ में है, लेकिन तेजस्वी यादव ने नाको जो चने चबाना कहते हैं वो तो करा ही दिया है पूरे NDA गठबंधन को। तभी तो पूरी एक जो NDA की मशीनरी है उसके खिलाफ तेजस्वी यादव अकेले खड़े हैं और एक बहुत बड़ी चुनौती दे रहे हैं NDA को। प्रधानमंत्री जी को यहां से वहां जाना होता है, कई दौरे किए, कई जनसभा किए, कई रैलियां हुई और तेजस्वी यादव की जो जनसभा है उसमें भीड़ जो उमड़ती है उसको आप देखिए।
क्या जनता एक बदलाव की चाह रख रही है? पिछले दिनों मेरा भी बिहार जाना हुआ, कई लोगों से बात हुई, कहीं ना कहीं मुझे ये लगा कि बिहार की जो जनता है वो तेजस्वी को भले ही अपनाना ना चाह रही हो, क्योंकि जो इतिहास रहा है एक जंगल राज का और जिस तरह से लालू प्रसाद यादव के कार्यकाल में जो कुछ भी हुआ, तो उससे जनता उन्हें दोबारा चुन के नहीं ला रहे, लाना चाहती RJD को। लेकिन जनता के पास कोई और विकल्प नहीं है। और नीतीश कुमार की जो सरकार रही पिछले पंद्रह साल, बहुत कुछ ऐसा ऐसी उपलब्धियां नहीं है। अब आप आके कुछ भी कह लें कि नहीं उद्योग धंधे, कल नीतीश कुमार ने कहा उद्योग धंधे लगाए जाएंगे और उसके बाद रोजगार मिलेगा लोगों को, और यहाँ तक कि दूसरे राज्यों के लोग भी रोजगार की तलाश में बिहार आएंगे। तो नीतीश कुमार जी, पिछले तीन टर्म से आप मुख्यमंत्री रहे, तो पहले आपको ये आइडियाज क्यों नहीं सूझे? आपने पिछले तीन साल तीन टर्म में आपने इस तरह का कोई काम क्यों नहीं किया? क्यों नहीं आपने बेरोजगारी पर ध्यान दिया? जब पलायन का मुद्दा आया तो आप पीछे हट गए, जब बाढ़ कोरोना जैसे मुद्दे आते हैं आप पीछे हट जाते हैं, और अब जब चुनाव सिर पर है आप जनता के बीच जाकर इस तरह की बात कहते हैं कि ये मेरा आखिरी चुनाव है, तो इसे तरकश का आखिरी तीर क्यों ना माना जाए? और जिस तरह से आपका इतिहास रहा है एक पलटू मार राजनीतिज्ञ की, आप पलट जाते हैं, कभी आप RJD के दामन से जुड़ जाते हैं, कभी आप भाजपा से, वही भाजपा जिसके खिलाफ आप विधानसभा में कहते हैं कि मिट्टी में मिल जाएंगे लेकिन भाजपा के साथ नहीं जाएंगे, BJP के साथ नहीं जाएंगे, इस तरह की बातें करने वाले नरेंद्र मोदी और आप एक एक दूसरे की आंखों में खटकने वाले। यहाँ मैं ये तो ज़रूर कहना चाहूँगी कि जो आपका चालीस वर्ष का राजनीतिक करियर रहा है उसमें आपकी उपलब्धियां जंगल राज से बेहतर रही हैं। सड़क और पुल निर्माण या कुछ ऐसी बातें की जाएं तो आपने उपलब्धियां हासिल की हैं, लेकिन फिर भी पंद्रह साल का जो आपका कार्यकाल रहा है उसमें आप बहुत कुछ कर सकते थे बिहार के लिए। देखा जाए तो पंद्रह साल में बिहार अपराध से थोड़ी बहुत इसको मुक्ति मिली है, आपने शराबबंदी जैसे अच्छे कदम उठाए हैं, लेकिन जहां बाकी राज्य पंद्रह साल में एक ऊंची छलांग लगा लेते हैं, बिहार वहीं का वहीं है। आपने बिहार के लिए ऐसा कुछ नहीं किया, यहाँ के युवाओं के लिए कुछ नहीं किया, बेरोजगारी के मुद्दे के लिए कुछ नहीं किया, शिक्षा के लिए कुछ नहीं किया। ये सारे मुद्दे जो है धरे के धरे रह गए। और अब जब चुनाव सिर पर है और आपको लगता है, आप जब हताश हो रहे हैं, निराश हो रहे हैं, तो आपको लगता है कि बिहार की जनता को बरगलाने के लिए, बहकाने के लिए आपने अपना आखिरी तीर, आपका चुनाव चिन्ह वैसे भी तीर है, आपने एक आखिरी तीर छोड़ दिया है ताकि वो सही निशाने पर अगर जाकर लग जाए तो बिहार की जनता भावुक होकर आपको वोट दे दे और सहानुभूति के तौर पर आप जनता का वोट बटोर सके। तो आपका ये जो राजनीतिक मंशा है कि बिहार में जो सबसे लंबे कार्यकाल के लिए मुख्यमंत्री पद पर बने रहने का जो सपना है उसको आप पूरा करने के लिए भरपूर प्रयास कर रहे हैं। सही है, हर कोई करता है, लेकिन नीतीश जी, ये आप इसको जो तेजस्वी यादव ने आपको चुनौती दी है या बिहार की जनता जो आपसे उम्मीद करती थी, एक सुशासन बाबू के तौर पर आपने अपनी पहचान बनाई थी, उसमें आप कहीं ना कहीं विफल ज़रूर हुए हैं। तो मैं तो यही समझती हूँ कि ये आपका आखिरी दाव है। अब जनता इसके चपेटे में कितना आती है, इसके लपेटे में कितना आती है, वो वक्त बताएगा। लेकिन जो आपकी अब अब तक की छवि है, राजनीतिक छवि है, शुरू में बहुत अच्छी थी, एक बहुत ही अच्छे नेता के तौर पर रेल मंत्री भी आप रहे, आपने अपने आप को स्थापित किया, लेकिन कहीं ना कहीं आपकी जो पलटी मारने की जो आदत है और वो आपके खिलाफ इस बार चली गई है। तो ये एक आखिरी दाव है जो मैं समझ रही हूँ, क्योंकि पार्टी की तरफ से ये बयान भी आ गया है कि संन्यास आप नहीं ले रहे हैं और विधानसभा चुनाव आखिरी चुनाव जो आप कह रहे हैं, आप चुनाव लड़ नहीं रहे हैं। पहले भी पहले आप सिर्फ दो बार चुनाव लड़े, एक बार आप जीते, एक बार आप हारे। हालांकि आपकी छवि अच्छी थी इसलिए जनता आपको मुख्यमंत्री के तौर पर देखती रही और आपके अलावा कोई विकल्प नहीं था बिहार की जनता के पास। लेकिन ये बिहार की जनता के हाथ में है कि कितना आपके इस बात से वो भावुक होकर या सहानुभूति के तौर पर अपना वोट देती है। ये तो रिजल्ट्स बताएंगे। मैं आपसे फिर जुड़ूंगी इस मुद्दे पर बातचीत के लिए। अभी दीजिए इजाज़त, नमस्कार।